हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज मैं लेकर आया हूं दोस्तों पद्म पुरस्कार 2021 करंट अफेयर का मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक है फ्रेंड्स। हर एग्जाम में इस टॉपिक से एक से दो क्वेश्चन बिल्कुल आते हैं, तो वीडियो को ध्यान से और पूरा देखिएगा फ्रेंड्स। दोस्तों पद्म पुरस्कार के बारे में मैं पहले कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट बताऊंगा, देन उसके बाद हम लोग एमसीक्यू के माध्यम से 2021 में दिए गए सभी इम्पोर्टेंट पद्म पुरस्कारों के बारे में वन बाय वन और डिटेल से डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पद्म पुरस्कार दोस्तों भारत के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कारों में से एक है। इसकी शुरुआत 1954 से हुई थी। ये पुरस्कार कला, साहित्य, विज्ञान, चिकित्सा, खेलकूद, उद्योग और समाज सेवा के क्षेत्र में विशेष योगदान के लिए दिए जाते हैं। पद्म पुरस्कारों की बात करें फ्रेंड्स तो इसकी घोषणा हर साल गणतंत्र दिवस के अवसर पर की जाती है। कुल तीन प्रकार के पद्म पुरस्कार भारत सरकार द्वारा दिए जाते हैं, पद्म विभूषण, पद्म भूषण और पद्मश्री। इस बार कुल 119 पद्म पुरस्कारों की घोषणा की गई है। तो देखिए, सात लोगों को पद्म विभूषण, दस लोगों को पद्म भूषण और कुल 102 लोगों को पद्मश्री दिया गया। पहला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, मूर्तिकार सुदर्शन साहू को कला के क्षेत्र में पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया। इनका संबंध किस राज्य से है? तो किस राज्य से है फ्रेंड्स? इनका संबंध ओडिशा राज्य से है। ये पौराणिक कथाओं पर आधारित मूर्तियां बनाने का काम करते हैं। बात करें पद्म विभूषण की तो यह भारत रत्न के बाद देश का दूसरा सर्वोच्च नागरिक सम्मान है। 2021 में कुल सात लोगों को पद्म विभूषण दिया गया है। पहला है शिंजो आबे, जापान के पूर्व प्रधानमंत्री हैं। इनके कार्यकाल में भारत और जापान के रिश्तों में मजबूती आई। हाल ही में इन्होंने अपने खराब स्वास्थ्य के चलते पीएम के पद से इस्तीफा दिया है। इनके जगह पर नए पीएम कौन बने हैं? Yoshihide Suga. Yoshihide Suga जो है जापान के नए प्रधानमंत्री बने हैं। इसके बाद देखिए फ्रेंड्स, एसपी बाला सुब्रमण्यम, इनको मरणोपरांत पद्म विभूषण दिया गया। ये जो है फ्रेंड्स हिंदी और तेलुगु सिंगर हैं। इन्होंने लगभग चालीस हज़ार से ज़्यादा गाने गाए हैं। इनको छः बार बेस्ट सिंगर का नेशनल अवार्ड भी मिल चुका है फ्रेंड्स। पहली बार कब मिला था? 1979 में। नेक्स्ट है डॉक्टर वेल्ले मुनप्पा हेगड़े। ये जो है फ्रेंड्स हृदय रोग विशेषज्ञ और लेखक हैं। इनको 2010 में पद्म भूषण दिया गया।
नेक्स्ट है Narendra सिंह कपानी, ये भारतीय मूल के अमेरिकी वैज्ञानिक हैं और याद रखिएगा फ्रेंड्स, इनको भी मरणोपरांत पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया। अगले हैं बी बी लाल, ये पुरातत्व विभाग से संबंधित है। ये फ्रेंड्स भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के पूर्व महानिदेशक रह चुके हैं। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट है मौलाना वहीउद्दीन खान, ये एक इस्लामिक विद्वान और शांति कार्यकर्ता है। तो पद्म विभूषण जो है फ्रेंड्स सात लोगों को दिया गया, ये सभी को आपको याद रखनी है। अगला प्रश्न है, भारत का तीसरा सर्वोच्च नागरिक सम्मान कौन सा है? तो पद्म भूषण फ्रेंड्स भारत के तीस, का तीसरा सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार है। इस साल दस लोगों को पद्म भूषण से सम्मानित किया गया। याद रखिएगा फ्रेंड्स, इन दस लोगों में से चार लोगों को मरणोपरांत पद्म भूषण दिया गया। कौन कौन है फ्रेंड्स, इसको याद रखें। तरुण गोगोई, ये असम के पूर्व मुख्यमंत्री हैं। केशुभाई पटेल, ये जो है गुजरात के पूर्व सीएम थे। फिर देखिए रामविलास पासवान, ये पूर्व कैबिनेट मंत्री बिहार राज्य से संबंधित है। फिर देखिए कल्बे सादिक, ये उत्तर प्रदेश राज्य से है और अध्यात्म से संबंधित है। ठीक है फ्रेंड्स, इसके अलावा छह लोग को और देख लीजिए। सुमित्रा महाजन, ये जो है पूर्व लोकसभा स्पीकर हैं और मध्य प्रदेश के इंदौर ज़िले से संबंधित है। फिर देखिए अगला कृष्णन नायर शांता कुमारी चित्र, ये सिंगर हैं, केरल से हैं। फिर नेक्स्ट है तरलोचन सिंह, ये राजनेता हैं हरियाणा से। फिर चंद्रशेखर कंबार, ये साहित्य से जुड़े हुए व्यक्ति हैं और कर्नाटका राज्य के हैं। फिर नृपेंद्र मिश्रा, ये पूर्व सचिव भारत सरकार और यूपी राज्य से संबंधित है। फिर रजनीकांत देवीदास श्रॉफ, ये जो है एक बिजनेसमैन है, व्यापार उद्योग से संबंधित है और महाराष्ट्र राज्य के हैं। तो इन दस लोगों को पद्म भूषण दिया गया, इसको आप अच्छे से याद रखेंगे, ध्यान रखेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ष 2021 में कितने लोगों को पद्मश्री से सम्मानित किया गया? तो कितने लोगों को सम्मानित किया गया? कुल 102 लोगों को पद्मश्री से सम्मानित किया गया। पद्मश्री की बात करें फ्रेंड तो यह भारत का चौथा सर्वोच्च नागरिक सम्मान है और ये आमतौर पर भारतीय नागरिकों को ही दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, अंशु जमसेनपा को पद्मश्री दिया गया, इनका संबंध है। तो जो अंशु जमसेनपा फ्रेंड्स, ये जो है पर्वतारोही हैं और ये अरुणाचल प्रदेश राज्य से संबंधित है। ये एक सीजन में दो बार माउंट एवरेस्ट के शिखर की चढ़ाई की है और ऐसा करने वाली ये दुनिया की पहली महिला है फ्रेंड्स, तो इसको याद रखेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, अगला प्रश्न है, माउमा दास को पद्मश्री दिया गया, इनका संबंध किस खेल से है? तो माउमा दास एक खिलाड़ी है, ये क्वेश्चन से ही पता चल गया किस खेल से है ये। ये जो है टेबल टेनिस खेलते हैं और बंगाल मतलब पश्चिम बंगाल राज्य से संबंधित है। तो टेबल टेनिस आ गया फ्रेंड्स, तो टेबल टेनिस से एक नाम याद रखेंगे, मनिका बत्रा। इनको 2020 में राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। ठीक है फ्रेंड्स, तो और देखिए पद्मश्री जो स्पोर्ट्स से संबंधित है इंपॉर्टेंट, वो अपन देख लेते हैं। पी अनीता, ये बास्केटबॉल खेलते हैं और तमिलनाडु राज्य से संबंधित है। अगला है वीरेंद्र सिंह, ये पैरा एथलीट है और हरियाणा राज्य से संबंधित है। फिर सुधा हरिनारायण सिंह, ये एथलेटिक्स और यूपी राज्य से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, मृदुला सिन्हा को पद्मश्री दिया गया, वो किस राज्य की पहली महिला राज्यपाल थी? तो किस राज्य की पहली महिला राज्यपाल थी फ्रेंड्स? वो गोवा राज्य की पहली महिला राज्यपाल थी। देखिए पद्मश्री में दो और नाम इंपॉर्टेंट है, उसको अपन वन बाय वन देख लेते हैं। राधे श्याम बारले, ये छत्तीसगढ़ राज्य के हैं और पंथी नृत्य के ये फेमस नर्तक हैं। नेक्स्ट है भूरी बाई, ये मध्य प्रदेश राज्य के हैं और ये भील जनजाति की फेमस आर्टिस्ट हैं। अगला प्रश्न है, पद्म पुरस्कार कौन प्रदान करता है? वेरी इजी सा क्वेश्चन है फ्रेंड्स। तो पद्म पुरस्कार राष्ट्रपति प्रदान करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन ऑफ the day है, ये आप लोगों के लिए है। क्वेश्चन है, एक साल में अधिकतम कितने लोगों को भारत रत्न दिया जा सकता है? ऑप्शन है चार, छः, तीन या फिर पाँच। इस क्वेश्चन का आंसर फ्रेंड्स आप लोग कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो अपन लोगों का नेक्स्ट वीडियो होगा वो भारत रत्न के ऊपर ही होगा और इस क्वेश्चन का आंसर आपको उस वीडियो में मिल जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो दोस्तों वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके इस बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि आपको टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फ्रेंड्स, जय हिंद।